ये तस्वीर है udhayanidhi stalin की, ये दूसरी तस्वीर है स्वामी प्रसाद मौर्य की, तीसरी तस्वीर है राजेंद्र पाल गौतम की, चौथी तस्वीर है चंद्रशेखर राय की और पांचवी तस्वीर है फतेह बहादुर सिंह की। udhayanidhi stalin भी मंत्री हैं तमिलनाडु में, राजेंद्र पाल गौतम दिल्ली के सोशल जस्टिस मंत्री थे, अभी भी विधायक हैं, स्वामी प्रसाद मौर्य पूर्व मंत्री हैं, अभी भी विधायक हैं, चंद्रशेखर राय मंत्री हैं, बिहार सरकार में एजुकेशन मंत्री हैं और फतेह बहादुर सिंह भी विधायक हैं। लेकिन इन पांचों लोगों की मैं तस्वीर क्यों दिखा रहा हूं? क्योंकि इन पांचों के गर्दन काटने पर, जीभ काटने पर 10 लाख से लेकर 10 करोड़ का इनाम रखते हैं। और वो कौन रखते हैं? मनुवाद को मानने वाले लोग। सोचिए, इस देश में रोज ऐरा गैरा नत्थू खैरा आता है और कहता है कि इस धर्म का राष्ट्र बनेगा। कोई कुछ कहने जाता है? आप जो मन में आए करते हैं, जो मन में आए कहते हैं, लेकिन सोचिए ये लोग वर्ण कुव्यवस्था के खिलाफ बोलते हैं, जाति कुव्यवस्था के खिलाफ बोलते हैं, तो इनको गर्दन काटने की बात कही जाती है। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं national dastak. सोचिए, इतिहास दोहराता है अपने आप को। आज माता savitribaiphule का जन्मदिन है। जब उन्होंने स्कूल खोला और महिलाओं को पढ़ाना शुरू किया, तब भी मनुस्मृति मानने वाले उन पर गोबर फेंकते थे। जो मनुवादी, जातिवादी आज जाति को कुव्यवस्था को व्यवस्था कहते हैं, वर्ण कुव्यवस्था को व्यवस्था कहते हैं, मनुवाद को अपने सीने से लगाए घूमते हैं, वो आपके इन पांचों नेताओं को जान मारने की धमकी देते हैं। इनकी गलती क्या है? udhayanidhi stalin कहते हैं कि हम किसी भी गैर बराबरी भेदभाव को नहीं मानते हैं। वो periyar को मानने वाले हैं। वो कहते हैं कि कोई धर्म किसी को ऊंच नीच बताए, किस, आप बताइए, कोई धर्म, कोई बाप, आपका बाप या मेरा बाप एक बेटे को ऊंच और दूसरे बेटे को नीच कहे, आप क्या उस पिता से सहमत होंगे, उस बाप से सहमत होंगे? आप बताइए। मां तो खैर कभी कह ही नहीं सकती इस तरह की बातें, इसलिए मैं वो एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूं। कोई धर्म जो आपको नीच कहे, आपको शूद्र कहे, आपको अछूत कहे, आपके कान में शीशा पिघलाए, आपको पढ़ने लिखने से रोके, जो कहे कि आपको संपत्ति का अधिकार नहीं है, जो कहे कि अभी मैं नहीं कह रहा हूं, बिंद्रा कह रहा था कि शूद्रों और अछूतों को मनु भारत के संविधान में शूद्र अछूत खत्म हो गया। अब S C, S T, O B C, अल्पसंख्यक और जनरल कैटेगरी के लोग हैं, उसके आधार पर हमारा अधिकार है। लेकिन इस देश में मनुस्मृति चला है। लेकिन कौन लोग हैं जो आजादी के 75 साल बाद भी मनुस्मृति को कोट करते हैं? वो बिंद्रा जैसे लोग। हेमंता बिस्वा शर्मा ने माफी मांग ली, लेकिन उसके एक, एक उसका पोस्ट था social media पर, जो मुख्यमंत्री हैं असम के, कि ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य की सेवा करना शूद्रों और अछूतों का कर्तव्य है। आप बताइए, ऐसे लोग समाज में बड़े बड़े पदों पर हैं। इस देश का संविधान सबको अपनी बात कहने का अधिकार देता है, आर्टिकल 19। बस शर्त इतनी है कि आप किसी के भावनाओं को आहत न करें। लेकिन सवाल है कि क्या जाति कुव्यवस्था नहीं है? क्या वर्ण कुव्यवस्था नहीं है? क्या मनुवाद कुव्यवस्था नहीं है? क्या पोंगा पंथ, कर्मकांड, अंधविश्वास के खिलाफ बोलना गलत है? सावित्रीबाई फूले पर कौन लोग गोबर फेंक रहे थे? क्या इस पर बात नहीं होनी चाहिए? कौन लोग इस देश में धर्म के नाम पर सांप्रदायिक हिंसा फैलाते हैं? क्या इस पर बात नहीं होनी चाहिए? क्या पढ़ाई लिखाई, अस्पताल, स्कूल, विज्ञान की बात नहीं होनी चाहिए? बहुजन समाज को ये पांचों चेहरा याद कर लीजिए। इसीलिए इन पांचों के मैंने तस्वीरें अपने सर के ऊपर रखा हुआ है और इनको नहीं हटा रहा हूं। udhayanidhi stalin, राजेंद्र पाल गौतम, स्वामी प्रसाद मौर्य, चंद्रशेखर राय, fateh bahadur सिंह, ये किसी धर्म के खिलाफ नहीं है, माफ कीजिएगा। अगर कोई आपको समझा रहा है कि किसी धर्म के खिलाफ है तो वो आपको भड़का रहा है। ये पांचों लोग इस देश के 90-95% लोग और आधी आबादी महिलाओं के हक अधिकार के पक्ष में है। ये कहते हैं कि जाति कुव्यवस्था खत्म हो, मनुवादी कुव्यवस्था खत्म हो, वर्ण कुव्यवस्था खत्म हो और संविधान के आधार पर जिनको जो अधिकार मिला है वो मिलना चाहिए। वो कहते हैं, ये लोग कहते हैं कि जाति के नाम पर जो अत्याचार है, जाति के नाम पर जो शोषण है वो खत्म होना चाहिए। अरे आप पूजा पाठ कीजिए, किसी धर्म को मानिए, कौन रोक रहा है आपको? लेकिन periyar ने क्या कहा कि जो धर्म आपको नीच कहे, अछूत कहे, जो धर्म आपके अधिकार न दे, उस धर्म में आप रहेंगे। तो आप सोचिए, सावित्रीबाई फूले की लाइन कोट करने के लिए fateh bahadur सिंह के खिलाफ संघ के लोग पीछे पड़े हुए हैं। और ये संघ के लोग, मैं, मैं कई बार सोचता हूं, ये जो बीएचयू के जो घटना सामने आई है उसमें तीनों हिंदू हैं। पहली बात तो मैं बता दूं, हिंदू शब्द 1920 के बाद आया है ताकि अब सारे लोगों को एकजुट किया जा सके। लेकिन सवाल है कि वो कौन सी व्यवस्था थी, वो कौन लोग हैं जो एससी एसटी ओबीसी के अधिकारों के खिलाफ है, वो कौन लोग हैं जो आपके आरक्षण के खिलाफ है, वो कौन लोग हैं जो आपको सीएम पीएम एसपी डीएम चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस तक बनने नहीं देना चाहते हैं। इस देश में कैसे हिंदू एकजुट होगा जब एक हिंदू दूसरे हिंदू को जाति के नाम पर अधिकार छीन रहा है?
इस देश में कैसे हिंदू एकजुट होगा जब एक हिंदू दूसरे हिंदू को शादी करने पर हॉरर किलिंग कर देता है, गर्दन काट देता है। एक हिंदू कैसे एकजुट होगा जब दूसरे हिंदू का नौकरी छीन ली जाती है, इंटरव्यू में अंगूठा काटा जाता है, रोहित वेमुला हो जाता है। लक्ष्मण यादव हिंदू नहीं थे क्या? डॉक्टर रितु हिंदू नहीं थी क्या? अगर वो बुद्धिस्ट ही थी तो क्या आप उनकी नौकरी ले लीजिएगा? आपका धर्म धर्म है, दूसरे का धर्म धर्म नहीं। इस देश का संविधान सबको कहता है कि आप किसी भी धर्म को मान सकते हैं, किसी भी धर्म में आस्था रख सकते हैं। शरद पवार ने कहा है कि धर्म मेरा निजी मामला है, मैं नास्तिक हो सकता हूं। मैं संविधान में इस दे, ये देश मनुस्मृति से नहीं चल रहा है। ये जो जीभ काटने है, ये कितनी बड़ी हिंसा है कि जीभ काट लो तो 10 लाख का इनाम, सर काट लो तो 1 करोड़ का इनाम। अगर आपको इन लोगों पर आपत्ति है तो आप कोर्ट जाइए ना, कोर्ट में साबित कीजिए ना। periyar ललई सिंह यादव ने कोर्ट में केस जीता है ना। आप कोर्ट सोचिए, लेकिन आप कल्पना कीजिए कि जो लोग आज इन विधायकों को, मंत्रियों को जान मारने की धमकी देते हैं, जीभ काटने की धमकी देते हैं, ये लोग क्या करते होंगे जब जाति कुव्यवस्था पर सरकारें चलती थी, जब पेशवाओं का राज था। ये लोग क्या करते होंगे जब मनुवादी व्यवस्था थी। ये लोग क्या करते होंगे जब इस देश में मनुस्मृति का शासन था। जब आज आपके नेता, विधायक, मंत्री को धमकी दी जाती है तो आम एससी, एसटी, ओबीसी जो संवैधानिक नाम है, जिनको शूद्र और अछूत बना दिया गया मनुस्मृति के हिसाब से, वर्ण व्यवस्था के हिसाब से, और इसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार है इस देश की मनु मीडिया। आज इस देश का एससी, एसटी, ओबीसी अल्पसंख्यक समाज के लोग, किसान समाज के लोग, महिलाएं हाईकोर्ट में भी हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी हैं, वो आईएएस भी हैं, पीसीएस भी हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटी में भी है, वो इसरो में वैज्ञानिक भी हैं। लेकिन जातिवाद का जो अंतिम किला है, मनुवाद का जो अंतिम किला है, वर्णवाद का जो अंतिम किला है, जो मीडिया है, वो ऐसे लोगों को बल देता है और प्रोत्साहित करता है और ऐसी खबरें चलाता है, ताकि आपके लोग सोचिए, बाबा साहेब अंबेडकर आज होते तो क्या होता, savitribaiphule आज होती तो क्या होता, क्या उनको भी धमकी दी जाती? इतिहास गवाह है, इस दुनिया में जिन लोगों ने संघर्ष किया है बराबरी के लिए, समानता के लिए, इंसानियत के लिए, मानवता के लिए, वो अमर हुए हैं। चाहे वो मार्टिन लूथर हो, चाहे नेल्सन मंडेला हो, चाहे बाबा साहब अंबेडकर हो, चाहे periyar हो, चाहे जगदेव बाबू हो, चाहे सोनेलाल पटेल हो, चाहे बा-, जय, चाहे मान्यवर कांशीराम साहब हो, चाहे कर्पूरी ठाकुर हो, चाहे अंकली हो, चाहे गोड, चाहे, अ, संत गाडगे हो, आप कल्पना कर सकते हैं, इक्कीसवीं सदी का दौर है, संविधान का राज है, तब भी इस देश के एससी, एसटी, ओबीसी के नेता, बहुजन समाज के नेता अपने संवैधानिक अधिकारों पर बोल नहीं सकते हैं, अंधविश्वास पर नहीं बोल सकते हैं, कर्मकांड पर नहीं बोल सकते हैं। धर्म के नाम पर लोगों का शोषण हो रहा है, बहकाया जा रहा है, रेप हो रहे हैं, ठगी हो रही है, उसके खिलाफ आप नहीं बोलेंगे? क्राइम के खिलाफ आप नहीं बोलेंगे? क्या स्कूल, अस्पताल, पढ़ाई लिखाई, शिक्षा, दवाई, विज्ञान, सेना की मजबूती पर बात करना राष्ट्रद्रोह है? तो बना दीजिए धीरेन्द्र शास्त्री जैसे लोगों को प्रधानमंत्री और इसरो का वैज्ञानिक, डाल दीजिए सीमा पर, <clears throat> चीन और पाकिस्तान से वो लड़ेंगे। ये देश संविधान से चल रहा है, मनुवाद जातिवाद से नहीं चल रहा है देश। इस देश के संविधान में सबको संवैधानिक दायरे में रहकर अपनी बात कहने का हक है। अब ये बहुजन समाज को तय करना है कि आपको अपने नेताओं की जान बचानी है और ऐसे नेताओं को चुनाव जिताइए। सोचिए, इस देश में धर्म के नाम पर 2000 सालों से आपको छूत और अछूत और शूद्र बना के रखा गया है। आप मानेंगे उस व्यवस्था को? उसी व्यवस्था कुव्यवस्था के खिलाफ ये लोग लड़ रहे हैं। वो व्यवस्था नहीं है, जाति कुव्यवस्था है, वर्ण कुव्यवस्था है, मनुस्मृति कुव्यवस्था थी, वर्णवाद कुव्यवस्था है, उसके खिलाफ ये लोग लड़ रहे हैं। और इस देश की मनुवादी जातिवादी मीडिया कहती है ये तो विवादित बयान है। राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं जब कोई दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यक महिलाएं बयान दे अपने हक अधिकार के लिए तो वो विवादित नहीं, वो वैज्ञानिक बयान है, वो इक्कीसवीं सदी का बयान है। और ये जो पांच शख्स जो मेरे सर के ऊपर आप देख रहे हैं, ये बहुजन समाज के भविष्य हैं, बाबा साहेब फूले periyar अंबेडकर के रास्ता पर चलने वाले लोग हैं। और ऐसे लोगों को संसद भेजिए, तभी आपका संवैधानिक अधिकार सुरक्षित रहेगा, क्योंकि ये लोग अपनी जान खतरा में डालकर, विधायकी खतरा में डालकर आपके लिए बोल रहे हैं। आपको ऐसा नेता नहीं चाहिए जो आपके संवैधानिक अधिकारों से मुंह मोड़ ले, जो अपना पेट देखे, अपना परिवार देखे। ऐसा नेता चुनिए जो आपके समाज के बारे में, इस देश के संविधान के बारे में, इस देश की सेना के बारे में, इस देश की सुरक्षा के बारे में, इस देश की अखंडता के बारे में बात करे। मनुवाद, जातिवाद, मनुस्मृति और वर्ण कुव्यवस्था जो है वो इस देश की अखंडता के खिलाफ है। आप बताइए, कोई ऐसा धर्म मानेंगे जो एक जाति को नीच और एक जाति को ऊंच कहता है? कोई ऐसा धर्म मानेंगे जो आपको पढ़ने लिखने से रोकता है? कोई ऐसा धर्म मानेंगे जो आपके बच्चे को बिजनेस करने से रोकता है? कोई ऐसा धर्म मानेंगे जिसमें आपके बच्चों को नीच, अछूत और नीच कहा जाए? ये व्यवस्था नहीं, कुव्यवस्था है। और इसी के खिलाफ udhayanidhi stalin, राजेंद्र पाल गौतम, स्वामी प्रसाद मौर्य, चंद्रशेखर राय और fateh bahadur सिंह जैसे लोग बोल रहे हैं। social media पर कैंपेन चलाइए, आपके पास न टीवी है न अखबार है, इनको बदनाम किया जा रहा है और ऐसे लोगों को विधानसभा और संसद भेजिए और अपनी प्रतिक्रिया भी जरूर दीजिए। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।